हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आज हम फिर से Bihar Civil Court प्रतियोगिता परीक्षा और CTET में जो हिंदी व्याकरण से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को सम्मिलित करेंगे। इसका जवाब देने का प्रयास करें और अप, हमारे दिए गए उत्तर से अपने दिए गए उत्तर का मिलान कर अपने स्थिति का मूल्यांकन कर एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करें ताकि आप एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। इससे पहले भी कई वीडियो बना चुका हूं, अगर वह वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उन सभी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। लेते हैं पहले प्रश्न को। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो नाक में नकेल डालना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। सभी प्रश्नों में आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो पहला ऑप्शन ए है परेशान करना, बी ऑप्शन नाक में नथ पहनाना, सी नियंत्रण में करना, डी अनियंत्रित करना। इसका उत्तर देने का प्रयास करें। कुछ सेकंड का समय मैं देता हूं, फिर हमारे दिए गए उत्तर से अपने उत्तर का आप मिलान करें। उम्मीद है आपने उत्तर दे दिया होगा। तो चलिए मैं इसका आपको सही जवाब बताता हूं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी नियंत्रण में करना। चलिए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। श्रम की साधना से ही राष्ट्र महान होती है। इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। श्रम की, ए श्रम की, बी होती है, सी साधना से ही, डी राष्ट्र महान। इसमें बताना है कहाँ गलती है, वाक्य में कहाँ त्रुटि है। तो चलिए इसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी। यहाँ होती दिया गया है जबकि होना होता है होना चाहिए, तो आपका सही ऑप्शन बी होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो प्रयत्न का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन आपको दिया गया है प्रयास, बी श्रेष्ठ, सी पयोद, डी अनायास। इसका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर बताने का प्रयास कीजिए। बहुत ही आसान है। इसका जो सही जवाब होगा वह होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। प्रयत्न का पर्यायवाची शब्द प्रयास होगा। चलिए अगले प्रश्न को लेते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो हाथ पांव फूल जाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो यहाँ आपके सामने चार ऑप्शन हैं। पहला ए हाथ पैर में चोट लगना, बी सूजन आ जाना, सी घबरा जाना, डी दुखी हो जाना।
उम्मीद है आपने इसका सही जवाब सोच लिया होगा। इसका जो सही जवाब होगा वह होगा आपका सी, हाथ पांव फूल जाना का मुहावरे का जो अर्थ होगा वह है घबरा जाना। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगले प्रश्न को देखते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ए प्रधानमंत्री, बी प्रधान प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री। इसका सही जवाब आपको देना है कि वर्तनी में किस किस शब्द का आप प्रयोग करते हैं। उम्मीद है आपने सही प्रश्न इस प्रश्न का सही उत्तर दे दिया होगा, सोच लिया होगा। तो मिलान कीजिए, इसका सही उत्तर होगा प्रधानमंत्री ए। ए ऑप्शन बिल्कुल आपका सही जवाब है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मुझे नैना पर चोरी का डैश है। मुझे नैना पर चोरी का डैश है। ए संदेह, बी अपमान, सी गर्व, डी मान। तो चलिए इसका सही जवाब बताइए। इसका जो सही जवाब होगा आपका होगा ऑप्शन ए संदेह। मुझे नैना पर चोरी का संदेह है, ये आपका सही जवाब होगा। चलिए सातवें प्रश्न को देखते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। वह शब्द है शरण में आया, वह वाक्य है शरण में आया हुआ। चलिए इसके लिए एक शब्द कौन सा होगा वह बताइए। ऑप्शन आपके सामने है। ए शरणागत, आग, बी आगत, सी गोपनीय, डी शरणीय। इसका सही जवाब होगा ए शरणागत। <clears throat> शरण में आया हुआ के लिए हम शरणागत शब्द का प्रयोग करेंगे। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ऑप्शन आपके सामने है ए हंस वाहिनी, हंस वाहिनी, बी हंस वाहिनी, सी हंस वाहिनी, डी हंस वाहिनी। तो चलिए इसका जो वर्तनी में हम जिस शब्द का प्रयोग करते हैं वह शब्द बताइए। तो आठवें का जो सही जवाब होगा वह होगा आपका ऑप्शन डी हंस वाहिनी। यह आपका सही जवाब है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। इसमें आपको समता शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है। इसका इसमें आपको समता शब्द का पर्यायवाची शब्द बनाना है, बताना है। ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ ए केतु, बी बराबरी, सी संकट, डी असमता। इसका सही जवाब देने का प्रयास कीजिए।
इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन बी बराबरी, यह आपका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दिए गए शब्द का विलोम चुने। सजीव, इसका सही उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। ऑप्शन मैं आपको बता देता हूं। ए राजीव, बी निर्जीव, सी जीव, डी जीवित। इसका आप हमें जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपको नहीं आता है तो नहीं करके आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आपको इसका उत्तर अगले वीडियो में बताया जाएगा। चलिए ऐसे <clears throat> ऐसे ही प्रश्न हम लगा लेकर लगातार आपके सामने आते रहेंगे ताकि आपकी तैयारी का मूल्यांकन किया जा सके, आप समझ सके कि आप एग्जाम के लिए कितना तैयार हैं और कितना आपको और एग्जाम की तैयारी करने की आवश्यकता है। तो चलिए आज का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।